हेलो एवरीवन कैसे हैं आप सभी उमीदा आप सभी अच्छ होंगे स्वस्त होंगे आपका SSC बैंक क्लास में स्वागत है आज किस वीडियो में हम अपना मोक टेस्ट करने वाले हैं मोक साइस नंबर 3 जो महत का है हमने दो मोक टेस्ट पहले कर लिये हैं जिन्होंने भी नहीं कि यह रहा हमारे पास सीरीज का कोशन अब इस कोशन को कैसे कर सकते हैं अगर हम इस कोशन को देखें तो यह क्या है 18 इंटू वन 3 होगा तो 4 से मिल्टिपलाई कर लेते हैं 123 को 4 से मिल्टिपलाई करोगे तो कितना आ जाएगा ऊप्षिन देख लेते हैं 5 उप्ष्न में आपका 496 आपको गीवन है ठीक है यह वाला आपका आंसर सही हो जाएगा चलो next करते है next question आप सभी के सामने इसमें देखो हम difference लेके देख लेते हैं इसमें starting में difference लेके देख लेते हैं इन दोनों का difference तो हमें दिख रहाएं कि 300 है 300 है इन दोनों का difference कितना होगा 242 4 अब इन दोनों का अगर हम difference देख दो कितना होगा 375 375 एकर अगे अब difference इन दोनों का देख़ दो कितना है 60 इन दोनों डिदेख देख्यों Then 75 सकती है और ह ways to सकता है फिफ्किन कि टेबल चल रही हो एक बार ही फिर से देखते हैं और के और कुछ हो सकता है क्या वो वाढ़ मैंतर नहीं लगाते है यह वाढ़ मैंतर हमने रभ कर दिया दूसरा मैंतर हम कैसे लगाएंगे अब आपका मेंली क्या किया हुआ है कि 8 से तो मल्टिप्लाई कर रखा है और 10 से डिवाइड कर रखा है ठीक है एट से मल्टिप्लाई 10 से डिवाइड कर रखा है तो यहां से देखो अगर आप यहां से देखोगे तो हर जगे क्या कर रखा है इस से multiply और 10 से divide कर साथ 10 नब ale tx multiplied as डीवाइड ठीक है यहाँ पे जेखो गहें तो oh एक सब्सक्राइ से डिवाइड अब टैंसेट ज्यृत जाएगी और 15 in 100 120 होता है फिर यहाँ पे छहाँ नहीं पे भी एड़ से multiply 10 से डिवाइड यहाँ पे वी क्या होगा एडसести multiply 10 से divide 960 multiply 8 divide by 10 तो 0 से 0 cancel 0 से यह वाड़ी 0 cancel तो बचेगा क्या 96 into 8 96 into 8 यह answer आजाएगा तो 8 6 चा 48 4 reminder 8 times 72 72 or 4 76 तो 768 answer आजाएगा 768 answer दे रखा है आपका 4th option में ठीक है यह वड़ा answer सही हो जाएगा नेक्स्ट कोशिन देखते हैं यह रहा आपकी screen पर question करते हैं देखो अब इसमें क्या कर रखा है कुछ कुछ समझा रहा होगा कि यहां से तो एक आधी चीज तो हमें यहां से पता चल जाएगी कि यह क्या रखा है यहां पर यह कर रखा है लगबग 2 से multiply यह कर रखा है about about 1 से multiply 1 से multiply और plus 2 इसे multiply plus 2 यह कर रखा है इसमें तो अब इसमें क्या कर रखा है कि यहां से multiply चलो दोबार देखते हैं मल्टिवलाई वाड़ा नहीं है डिवाइड वाड़ा रख लेते हैं उल्टा नहीं देखते हैं सीदाई देखते हैं यानि वन से दिवाइड डिवाइड वाइवन प्लस टू अब देखते हो यहां पर देखोगे तो तू से डिवाइड टू से डिवाइड करने पर कितना जाएगा 143 143 अब क्या एड किया दिवाइड कर लेते हैं तो सअब देखो अब तो पता चली गया एक से डिवाइड दो से डिवाइड तीन से डिवाइड अब चार से डिवाइड और उसके बाद 5 से दिवाइड तो यह तो पतासल गया कि दिवाइड तो 5 से होगा एड कीतना करना है स्टाइक में 2 एड किया पिर 4 फिर 6 अब 8 एड करेंगे फिर 10 करेंगे अब 8 करेंगे और फिर 10 एड करेंगे मैं चलो किरने के देख लहते हैं 21 75 दो के बाद पॉइंट है वो याद रखेंगे हम पांच से काटेंगे तो 5 4 जा 20 5 3 जा 15 5 5 जा 25 प्लस 10 एड करेंगे तो कितना आ जाएगा अब यह पॉइंट के बाद आ गया 4.35 अब प्लस 10 करेंगे तो कितना आ जाएगा 14.35 14.35 यह आंसर हो जाएगा 14.35 यह आंसर आपका first option में ठीक है यह question हो गया next question करते है तो यह आपके सामने next question question number four इसमें आपको क्या क्या दे रखा है कि एक पाइचार्ट है इन एपाइचार्ट एक पाइचार्ट के अंदर arrange average distance in kilometer average distance दे रखे किलो मेटर के हिसाब से km per liter of a vehicle is given particular month ठीक है किलो मेटर पर लीटर मतलब एक लीटर में कितने km चलती है वो दे रखा है अब जनवरी में 50 km चलती है एक लीटर में फरवरी में 55, 65 और 70 ठीक है अब उसके बाद में question देखो question आप सभी के सामने ही है calculate the petrol consumption for the month of gen and fab if the distance covered by vehicle is 250 km in the month of gen 150 km in the month of fab तो देखो 250 अगर जैन में cover करेगी जैन में अगर 250 कवर करेगी तो जैन में 50 km के हिसाब से चलेगी यानि 250 कवर करने के लिए 50 से डिवाइड कर दे तो क्या जाएगा किलो मेटर है तो बताओ जिरो से जिरो कैंसल फाइफ से 25 फाइफ यह तो आगी जैन की ठीक है कि फाइफ किलो मेटर लगेगा जैन में अब consumption फाइफ किलो मेटर जैन में होगी अब फैब में देखते हैं फैब में 55 है फैब में कितनी है 55 और फैब में कितना जाना है इसे 150 किलो मेटर तो 150 किलो मेटर जाना है इसको और फैब में कितनी है 55 यानि 55 अब पता चल जाएगा देखो 5 से करोगे तो 5 3 जा 15 0 अब 5 से करोगे तो 11 30 by 11 तो 5 प्लस 30 by 11 5 प्लस 30 by 11 यानि कितना आ जाएगा LCM लोगे तो 55 हो जाएगा divide by 11 अब क्या हो जाएगा अगर आप सही तरह देखोगे तो 85 85 by 11 85 by 11 तो देख लेते हैं एक बड़ी question में 85 by 11 है या फिर point में लिखा हुआ है तो देखो हमारा 85 by 11 आया था 85 by 11 अब point में करोगे तो 7 पे जाएगा 7 पे जाते ही point लग जाएगा क्योंकि 77 यानि फिर कितना बचा 7 बचा यानि फिर कितने बचाएगा बिल्कुल 7 आते ही तो आपका यही answer आ जाएगा बात ही खत्म हो गई बस ठीक है तो यह आपका answer आ जाएगा तो next question करते हैं यह आपका next question अगर हम इसे भी करना चाहें तो कर सकते हैं एक एक मिसे भी देख सकते हैं calculate the average distance per liter for all the five months gen 2 मई तो जैन से मई के बीच में दे रखा है तो देखो 55 65 55 है यह दिखो ऍने सप्सी सॉप्चाए की टेम्टर के साब से जल रहा है अब देखो एक यह लिटर यह लगा दो तीन 3057 चाहर पांच लीटर तो यहान लग गया और टोटल डिस्ते हर नहीं है फ़ाइफ क्तरप फ़ाइफ problजम है थेन वंडिमाइंडर 5 और 5 तैन. 10 और 6 16 6 22 23 और 7 30 तो 30 अब देखो 1 2 3 4 5 5 लीटर में 300 किलोमेटर चल रही है तो 5 से डिवाइड कर तो कितना आ जाएगा 60 60 हमारे क्या आ जाएगा यह बाकी के कोश्चन भी इसी से रिलेटिड है एक परसंटेज से रिलेटिड है यह बाड़ा कोश्चन तो देखो कितना परसंट कितना परसंट मोर फोर मई मंत कंपैरिजन टू फैब मार्च एपरेल मंत तो कितना जादा है कितना परसंट है मई का फैब मार्च और एपरेल के कंपैरिजन में एवरेज निकालेंगे पहले हम फैब मार्च और एपरेल का एवरेज निकालेंगे फिर मई का नेक्स्ट करते हैं अब देखो इन तीनों का तो यहां से पता भी चल जाएगा यह फरवरी है मार्च और अप्रेल तीनों का अगर फरवरी मार्च अप्रेल का आवरेज निकालोगे तो वो तो 60 निकलेगा अब यह कितना 70 यानि 10 बटे 60 20 इन्टू 100 0 से 0 कैंसल हो जाएगी कितना जाएगा हैंड़ड़ बाई 6 एंड़ड़ बाई 6 कितना होता है 16.67 यह वाड़ा आंसर आ जाएगा बस आसान था ना क्वेशन नेक्स्ट कोष्चन यह भी सिस रिलेटेड़ यह भी आप कर लोगे तो नेक्स्ट कोष्चन देखो सीरीज को वह वना एक्स वर्डा कोष्चन है यह X की वैल्य निकाल लिए आपको क्वाड़ेटी की इक्वेशन है चलो देखो अब हमें पता है कि X की दो वैल्यू आएंगे क्योंकि X का स्केर है अब देखो कैसे करते हैं इन कोश्चनों को X स्केर प्लस 17 प्लस 60 अब देखो addition या addition या subtraction तो इतना ना चाहिए और multiplication इतना ना चाहिए तो आप लोगों को number 20 यह सायज पता चेल गहीं होंगे मेरे इसाब से तो 20 और 3 है जब 20 में से हम 3 को माइनस करेंगे तो सटरा जाएगा और 20 को 3 से मिल्ठीप्लाई करेंगे तो 60 अजयेगा ठीक है प्रिक अधे तो यह हो सकता है एक अब 20 और तीन या तो तो 20 प्लस का हो यह माइनस का हो तो यह प्लस का यह माइनस का तो फिर इनिके मिल्टिप्लाई प्लस में नहीं आएगी क्योंकि माइनस ही रहेगी तो इसका मतलब यह तो नहीं आप आएंगे और कोई फैक्टर ढूंड लेते हैं ऐसा फैक्टर एक और मिल गया हमें क्या मिल ग इसमें देखेंगे 255 हमारी multiply आने चाहिए और 32 हमारा आने चाहिए दोनों का सम तो कैसे कैसे कर सकते हैं अब 5 आएगा लास्ट में यानि 5 से कुछ वैल्यू होगी 5 से कुछ वैल्यू होगी तो इसका मतलब क्या क्या हो सकती है या तो 15 हो सकता है 15 17 हो सकता है अब 15 17 देख लो 15 7 जा 17 फाइब यहां यहीं फैक्ट राएंगे दोनों की multiply भी इतनी हो जाएगी जानि इसमें क्या गया 15 और 17 अब यह दोनों भी प्लस के हैं क्योंकि माइनस अच्छी अब यह बाद में यह दोनों भी प्लस के आ जाएंगे अब 12 है 12 से दोनों बड़े हैं पांच से भी दोनों बड़े हैं यानि X क्या है आपका छोटा है Y बड़ा एक्स छोटा है Y बड़ा है आंसर टू आ जाएगा नेक्स्ट कोश्चन देख लेते हैं यह रहे आपके सामने नेक्स्ट कोश्चन यह देखोगे देखो एक्स स्केर 23 एक्स प्लस 126 इस इकूल टू जी यह आपका गीवन है आपको तू देखो मल्टिप्लाई 126 आनी चाहिए और एडिशन 23 ठीक है इसका मतलब क्या क्या हो सकता है तो आप बताओ 126 मल्टिप्लिकेशन आनी चाहिए और यह तो यह हो सकता है आठ बारह ग्यारह क्या क्या हो सकता है देखते हैं और अगर 11 है और 11 से याई लास्ट में और वैसे मुल्टिप्लिकेशन 6 या तो 12 13 हो सकता है कि या फिर और कुछ और कुछ और कुछ अगर हम देखें तो है पहुत से तो मुल्टिप्लेई होगा नहीं चार चिक स्टूर्स चार कि में पुर्टिण और 19 हो सकता है फूर्टिण और 9 फूर्टिण और 9 हो जाएगा फूर्टिण जबन 26 ही होता है पूरा यह यहीँ बनेगा अब यह दोन वैल्यूप बिलस की हो जाएगी क्योंकि ऑओ यहां पर साइन मायनिस का है अब देखो इसमें क्या करोगे यह भी कुछ ऐसा ही बनेगा 177 जा होता है 177 जा बन 99 तो 17 आ गया 7 और यह भी यह माइनस के आ जाएंगी यह दोन वैल्यू किसके आ जाएंगी माइनस के अब यहां से आपको क्या पता चलता है कि पलस 17 और 4 प्लस तो दोनों वैल्यू माइनस के आ जाएंगी अब यहां पर दोनों वैल्यू माइनस की यानि वाई के छोटा है और एक्स के बड़ा है तो यह वाड़ा पानसर आ जाएगा यह वाड़ा आंसर ऑप्शन फर्स्ट में यह उप्शन सही हो जाएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है जल्दी करो जल्दी जल्दी देखते हैं कौन करता है सबसे पहले जेरा प्वेश्चन अब इसमें क्या होता है 28 इंटू 15 करोगे 28 इंटू 15 करोगे उसके बाद में 41 का आपको factor find out करने पढ़ेंगे तो इसमें देखो यहीं से कर लो ना 15 पता है और 28 पता है यह दो ही आने चाहिए तो 15 क्या क्या लिख सकते हो थ्री इंटू 5 और 7 इंटू 4 अब देखो कैसे आ सकता है वो देखना है आप में तो 7 की अगर 3 से मल्टिप्लाई करवा दो 21 हो जाएगा 5 की 4 से करवा दो 20 हो जाएगा दोनों का णहें और 21 चाहिए यानि 57 आने के लिए 22 और 35 25 और बाइस 57 हो जाएगा इसका मतलब यह दोन वैल्यू आएंगी का मतलब है कि यह दोन वैल्यू प्लस के आएंगी 22 भी और 35 भी तो यह वाई की वैल्यू 35 22 अब देखो यहां पर 15 यहां पर 10 है इनका रेश्यो निकाल लेंगे 15 10 का रेश 3 ratio 2 तो ऊपरवाइं वैल्यू को 3 से दिवाइड करना पड़ेगा नीचे वापज dengan वैल्यू को पर तो से दिवाइड करना पड़ेगा तो इससे अच्छा हम यहां पर त्से मल्टिप्लाई Continue verley कर लें अब यहां पर तू से मेल्टिप्लाई करोगा ऊ pega 21ंग और बसक्तितना है एक से तो यह वाला आंसर से हो जाएगा ठीक है नेक्स्ट कुश्चन आप सब की स्क्रीन पर यह रहा कुश्चन आपके सब सामने हैं अब देखो 78 है 78 4 और 37 अब पता है 78 और 4 मुल्टिप्ला ही होगा फिर भी हम करते हैं 78 के थे फैक्टर है तो थैटाने है अब यहां पर ऐस शैक्टर ही है आम यहां यहां पर Buddhist का मिल्ब 3 into 5 होता है, अब 17 चीए है, 17 चीए है, 17 हम कैसे लेके आएंगे, 12 और 5, 12 और 5, 12 और 5, 17, दोनों plus के हो जाएंगे, ठीक है, अब यहाँ पे तो plus के हो गए, यहाँ पे भी plus के हो गए, अब multiply देखो, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे 15 है, 15 से divide करना पड़ेगा, 4 से divide करना पड़ेग और यह 4 से multiply, अब 15 से multiply करोगे, तो 13 into 15 बहुत जादा बढ़ा जाएगा, 24 into 15 भी बढ़ाएगा, अब 4 से 12, 48 तक ही रहेगा, और यह 20 तक ही रहेगा, इसका मतलब हमारी जो X की value है, वो क्या होगी, बढ़ी होगी, multiply करना जरूरी नहीं है, multiply करके देखना जरूरी नहीं है, बस यह देखो कि value बढ़ी आएगी न, 13 into 15 करोगे, तो value बढ़ी आजाएगी, 15 into 24 करोगे, तो value बढ़ी आजाएगी, value बढ़ी आते ही हमें पता चल गया, X बढ़ा है, Y से बस answer आगया, ठीक है, next question, यह रहा आपके सामने, next question, देखते है, यह कह रहा है, what should be approximate value that comes, तो approximate value बत 509, multiply by 51, multiply में 68, 211, multiply में convert कर लेंगे, तो क्या आ जाएगा, 1797, multiply में convert करेंगे, divide को, तो यह change हो जाएगा, नीचे वाला उपर, उपर वाला नीचे, उपर वाला नीचे, यानि 39, अब 17, 17 से काट तेंगे, 17 से यह चार पे गया, यह तीन पे गया, 17 से यह चार पे गया, यह देखो अगर हम इसे 3 से काटें तो यह नहीं कटेगा 3 से पता है आम नहीं कटेगा तो हम 13 से काट की देखें ओर यह यह नहीं कट रहा है क्या यह 3 से कटेंगा हम आतीन से यह कट जाएगा तो 3 से काट तो 3 से 5 15 15 जो बचे गया 29 में 27 को दो बचे तीन 27 तो यह तो कट गया अब 13 से इसे काट के देखें और क्या गट जाएगा कि देखते हैं अब 39 यह देखो तेब 13 से काट के देख लेते हैं तेरा चुकि बावन अगर बावन होगा तो साथ बचेगा 79 तेरा से खटें तर तो 46 पॉइंट कुछ आएगा और यह तेरा से तीन विकट जाएगा काट ही लेते हैं अब जाए प्रोक्षिमेट जो वैल्यू निकाल नहीं है अप्रोक्षिमेटर तो काट लो यह 13 से काटा तो 46 पॉइंट कुछ आ गया और यह 13 से काटा तो 3 आ गया ठीक है अब इसे 3 से काट ओगे अभी से काट लो 211 46 को काट लो 211 से 46 को अगर 211 से काट होगे तो कितना है गा 5 प्यक्ष तो फिर बड़ा हो जाएगा 5 पे तो निं जाएगा यानि four point कुछ पर जाएगा कि कि 211 यानि 500 तक अगर हम जाएं तो 200 200 इसे ही काट लेते हैं four point eight के राउंड आएगा five मान लेते हैं four point eight के राउंड यह five five से यह भी काटे five टीजिव नो चीजिव तुछ ए और इसे काटते जो चालीस चालीस उना चार एक सो शाट एक सो शाट के रांड आ रहा है ठीक है यह लास्ट में क्या बचा फॉल्टी बचाई यह फोर वचा थो फॉल्टी इन्टॉ फॉर बन सिक्स्टी रांड अपना आंसर आ जागा ठीक है कि नेक्स्ट कोश्चिन आप सभी के सामने है कि यह बहुत यासान कुश्चन है बस आशर बता ने आपको क्या आएगा अब 99 है यहां पर यहां पर क्या है 99 यहां पर 66 यहां पर 99 यहां पर डबल 0 है अब देखो 99 और 99 यह यह 66 है तो 99 में से 66 माइनस हो जाएगा तो 33 बचेगा अब 99 और है तो दो बचेगा तो 9 और 9 3 12 12 13 13 32 यानि एक तरिमेंट दिला जाएगा 32 बचेगा अब इसमें से ऐसा क्या माइनस करेंगे तो 68 माइनस करने पर 32 यह ठीक है 68 माइनस करने पर 32 यह भी ठीक है इसका मतलब लास्ट में तो 68 ही हो अब पहले की वैल्यू क्या आएगी वह फैंड आउट करनी है अब हमें पता है यहां पर 111 है 111 जिस में से चप पर माइनस करने है 56 माइनस करने है तो 11 में से 6 गया 5 10 में से 5 गया 5 9 यानि 64 अब 64 तक आ गया अब 65 हो जाएगा क्योंकि एक रिमाइंडर भी था 65 अब 80 में से क्या माइनस करूं कि 65 आ जाए तो आप सभी समझदार है 86 में से क्या माइनस करूं 80 में से कि 65 आ जाए यानि 15 के राउंड सम्थिंग और पर एक रिमाइंडर भी था हमारा ठीक है एक रिमाइंडर भी था तो यह फाइफ अब 15 के राउंड आ जाएगा अब कहा जाएगा यह कि अब यहां पर आया था 32 अब 32 एट थाउजंड में से 32 माइनस होगा तो कितना आएगा वही वैल्यू आएगी कितने बेरे गुड 1538 आ जाएगा इसका अंसर बगे बज़ जै करते हैं सोरी 1538 नहीं लास्ट में तो हमारा 68 आ था यानि 1468 और हमारी वैल्यू आ जाएगी 1468 लास्ट में तो 68 आ रहा था बस 13 नहीं आ सकता 14 आ जाएगा बस यहीं से पता चल गया ठीक है नेक्स्ट कोश्चन यह रहा आप सभी के सामने आसान कोश्चन है ट्राइ करो एप्रोक्सिमेट निकालना है इसमें भी एप्रोक्सिमेट निकालना है तो यह पूरे-पूरे नंबर ले लो आप लोग यह माल लो 20 20 का स्कुर होता है 400 यह माल लो 9 9 का स्कुर होता है 81 यह माल लो 14 14 का स्कुर होता है 196 यह माल लो 19 ठीक है अब देखो 81 और 19 को अगर add गर दोगे तो कितना बनेगा 81 और 19 को 100 अब माइनस का एंडड है तो एंडड में से एंडड माइनस हो जाएगा कि दना जाएगा 496 496 के आस पास आपकी जो भी वैल्यू है वह आंसर आ जाएगी यह नहीं 496 ऑप्शन से नेक्स्ट क्वेश्चिन आपकी स्क्रेइन पे यह आपके पास नेक्स्ट क्वेश्चिन थ्री की पावर 5 त्री की पावर 5 त्री की पावर 5 है माइनस 10 की पावर 2 प्लस बन की पावर 6 इस इकूल टो एक्स की पाव एक्स का स्कुर्ट अब देखो 3 की पावर 5 कितने होती है 3 की पावर 2 तो 9 होता है 3 की पावर 2 9 होता है 3 होता है यानि 243 9 9 जा 81 3 3 जा 243 अब 243 यहां आ गया अब उसमें से 100 माइनस हो जाएगा तो कितना बचेगा 143 143 में कितना एड हो जाएगा 1 ही एड होगा 144 यह कितने का स्केर होता है यह होता है आपका 12 का स्केर तो एक्स की वैल्यू क्या जाएगी 12 एक्स की वैल्यू 12 आगी सेकिंड ऑप्शन बिल्कुल सही हो गया नेक्स्ट कॉश्चन आप सुब की स्क्रीन पे यह वैल्यू आपको फाइंड करने है तो देखो इस वैल्यू को फाइंड आउट करते हैं यह तो 32 है मैं पता है यह कितना है 3 इंटो 4 12 प्लस 1 13 बाइ 4 13 बाइ 4 यह वैल्यू कितना है 4 इंटो 2 8 8 प्लस 5 13 बाइ 2 अब देखो 13 बाइ 4 13 बाइ 2 यह तो एक्स है माइनस 7 एट जा 156 प्लस 359 बाइ 8 प्लस 1 बाइ 8 देखो अब आगे करते हैं यह 59 है अब लोग दिहान रखना थोड़ा सा ही है 59 ठीक है अब देखो हमें पता है यह तो 32 ही है हमें पता है यह तो 32 ही है अब देखो अगर मैं इसे 4 बना दू तो 2 से मल्टिप्लाई 2 से मल्टिप्लाई तो अभी यह किज़ना आ गया 26 बाइ 4 अब सेम एल सेम हो गया तो दोनों वैल्यू एड हो जाएंगी तो 39 बाइ 4 प्लस 32 यहां पे देखोगे तो एक्स माइनस अब यह वाली वैल्यू माइनस की यह वाली प्लस की है सेम एल सेम है तो 59 में से 1 माइनस हो जाएगा 58 बाइ एट अब चार से काट दे तो यह दो से काट देते हैं दो से काटने पर जा जाएगा 29 बाइ 4 29 बाइ 4 अब देखो 32 पहले से ही था प्लस 39 बाइ 4 अब यहां पे माइनस है तो प्लस का हो जाएगा इस साइड आ के 29 बाइ 4 इस इक्स अब दोनों वैल्यू फिर से एड हो जाएंगी क्योंकि इस एल्सें तो फूरी है तो तीस और विस पचास नो दूनी अठारा पचास में यानि 68 बाइ 4 इस इक्स थर्टी टू पहले भी है अब फॉर से काट देंगे फॉर से कितने बगटेगा अब 17 प्लस थर्टी टू आपका एक्स की वैल्यू आ जाएगी थर्टी टू और सेवन्टी यानि 9449 49 अब का अंसर आजाएगा ओप्शन फॉर्थ ठीक है तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पे यह आपका क्वेश्चन अर्थमेटिक का क्वेश्चन है इजी क्वेश्चन है थोड़ा सा समझ के करना पड़ेगा एक क्रिकेटर एवरेज रन ओफ टैन इनिंग वोज थर्टी टू एक क्रिकेटर है जिसकी दस इनिंग की जो एवरेज हो 32 है तो देखो नेक्स्ट बारी यानि 11 पारी में दस इनिंग को चार से मतलब आरे एक इनिंग में चार बढ़ने चाहिए तबी तो एवरेज चार से इन्क्रीज होगी चार रन यानि 40 रन तो इसलिए बनाने पड़ेंगे ताकि यह दस जो इसने पहले इनिंग के लिए इसके इन्क्रीज हो ठीक है इसलिए 40 रन बनाने पड़ेंगे और यह 32 है अगर चार से बढ़ेगी तो कितनी हो जाएगी अगर यह चार से बढ़ेगी तो कितनी हो जाएगी प्लस फोर यानि 36 अब 36 रन 11 तीनिंग के चाहिए तब तो एवरेज 36 होगी 36 रन 11 तीनिंग के यानि 76 आपका क्या जाएगा अंसर आजाएगा ओप्शन थर्ड ठीक है मैं नेक्स्ट कोष्टिन आप सोकी स्क्रेन पर यह रहा हमारा नेक्स्ट कोष्टिन इस सम डिस्टिब्उटेड बिट्वीन एबीसी एबीसी में एक सम है जो कि डिस्टिब्उट किया गया इस्पशन अजुःख सेवन 13 थे 17 इफ एजसेर जो एगा सेर हैवो एक्स more than one by three of eight share x ka share one by third more than b share is y more than one by second of b share a ka share one by three more than eight share c ka jiu share z more than two by three of c share ठीक है तो ये बाते आपको बताई गई है find the ratio of x, y, z x, y, z की ratio बताने है देखो e ka jiu share है वो कितना है साथ ही माल लेते है वो x more है x more than one by three one by three of one by three का मतलब seven by three इसका मतलब ये कितना होगा ये होगा आपका बताओ हाँ, बिलकुल fourteen by three fourteen by three होगा तभी तो ये दोन एड हो जाएंगे fourteen साथ twenty one by three फिर आपका seven फिर से आ जाएगा यानि x की वैल्यू आ गई fourteen by three अब y की वैल्यू निकालते है y बीद से बीका से इर कितना है thirteen बीका से इर कितना है thirteen यानि तेरा तो बीका से इर है अब बीका से इर थर्टिन है और वो वाइ मोर देन one by two of each share y more than one by two or be each share बीका से इर से इर कितना होगा ये भी thirteen by two होगा ताकि वो आ जाए तो वाई की वैल्यू कितनी होगी thirteen by two अब जैड की वैल्यू निकालते है अब सी का जो share है वो जैड मोर है two by three of seed share तो सी का share कितना है seventeen is equal to z more than two by three two by three यानि seventeen thirty four by three of seed share ठीक है ये होगा अब ये वैल्यू कितनी होगी ये वैल्यू seventeen by three होगी seventeen by three होगी तो two सत्रा दून चोत्रा सत्रा दे क्या उन बटे तीन यानि सत्रा जाएगा तो यह होगी seventeen by three अब यहां से आप क्या दिखोगे यहां से आपको पता चलेगा यह कि यह नीचे वालों का LCM लेके multiply कर दो उपर यानि यहां two से multiply हो जाएगा यहां three से multiply हो जाएगा यहां two से multiply हो जाएगा तो कितना आ जाएगा twenty eight thirty nine thirty four यानि option number two यह answer हो जाएगा ठीक है option number two answer हो जाएगा next question करते हैं यह आपके सामने pipe p अब pipe p के बारे में बात होने लग रही है pipe p alone can fill a tank in twenty hour तो pipe p अकेला बीस गंटों में टैंक बढ़ देता है while pipe q can impetate the tank in thirty hour और q खाली कर देता है तीस गंटों के अंदर यह plus का है यानि बढ़ता है और यह खाली करता है minus का है pipe r alone can fill the tank in certain hours pipe r है वो कुछ x गंटों में टैंक को बढ़ देता है ठीक है 60 divided by 20 60 divided by 23 60 divided by 32 यानि दो खाली करता है एक बरता है ठीक है और लास्ट के 30s गंटों में लास्ट के 30s गंटों में तो 30 hours लिख रखा था यह यह रहा 30 hours तो pipe p और Q ही चला है यानि एक ही 30 गंटों में लास्ट के 30 गंटों में तो तनों ने मिलके था पांच गंटों में तीनों ने मिलके पांच घंटों में यानि था पांच घंटे में तर दोनों पर रहरे थे तब भी पर 5 कौन बर्णाइग एक माइनस कर देते हैं 5 कौन बर्ढाइग था था C 5 कौन बर्ढाइग था C अब पाइप आर ऑड लोगन फिल दी टेंक टोटल टेंक कितना है 60 जिसमें से आर की efficiency 5 है sorry C की efficiency मैंने सी बोल दिया यह आर ये एक्चुली तो 12 गंटे में पूरा पानी पूरा टैंक वर देगा और तो 12 सी हो जाएगा नेक्स्ट कुश्चिन आप सभी के सामने एक मिक्शर है तू लिक्विट एक मिक्शर है एस तू लिक्विट उसमें दो लिक्विट है A and B in a certain ratio, एक certain ratio के अंदर, when 10 liter of B is added to the mixture जबकि 10 liter है वो B अगर add कर दिया जाए mixture के अंदर, the ratio of A and B became 13 ratio 9 13 ratio 9, जब हमने 10 liter of B add कर दिया When 30 liter of B is added to the mixture, then ratio of A and B is 1 ratio 1 अब फिर से क्या, 50 liter बाद में add कर दिया, फिर से add कर दिया, तो 1 ratio 1 आगी अब 1 ratio 1 आने का मतलब है कि आपका क्या, quantity तो B की add हुई है 30 liter of B is added to the mixture, 50 कहां था, 30 था, 30 था, 50 लिखती है हमने, 30 था, 30 लिख देते हैं तो हमने कितना add किया, 30, उसके बाद में 30 add किया अब देखो, जो quantity है ना, वो इसकी तो same ही रहेगी A की, B B तो add हुआ है, तो A की same रहेगी, तो 13 आ जाएगा 13 आ जाएगा, दो नदर 13 से multiply कर दिया, अब यह 4 बर रहा है मतलब 4 increase हुआ है, 4 क्यों increase हुआ है, 30 की वेज़े से तो A की value कितनी आ जाएगी, 30 by 4 अब find the initial ratio, initial find out करना है, तो 30 by 4, 1 की value है अगर हम total find out कर ले, 13 और 9 कितना होगा, जानी 22, 22 से multiply करने है पड़ेगे अब 2 से काट दिया तो 11 पे गया, 2 से काट दिया तो 15 पे गया, 15 into 11 कितना होगा 165, 165 में 9 लेटर पहले add गया था हमने, 10 लेटर, sorry, 10 लेटर पहले add गया था, 10 माइनस हो जाएगा तो कितना बचेगा, 155, 155, यह पहले का है, find the initial ratio, अच्छा, initial ratio find out करना था तो 55, या फिर आप ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, यहाँ पर हमें पता चलाएगा, 65 जो है, वो पहले था अब 65 का मतलब है, कि आपकी 13 की value, और 9 की value, 1309, 1309, 22 1309, 22, तो यह परी दुबार देखते हैं, यहाँ से हमने 22 की value निकाल दी, एक की value उमारी यह आगी थी, अगर एक की value यह आगी थी, तो 13 की value निकाल लेते हैं, यह इसे direct तो 13 multiply 30 by 4, और दूसरे यानि B की value 9 है, तो 9 into 30 by 4, अब देखो, अगर 30 by 4 आप देखोगे तो कितना होगा, 15 बटे दो, यानि 7 और यह भी कितना होगा, 7 अब यहाँ पर देखोगे, 7 साथ, साथ, साथ है, उसके बाद में 7 को 13 से multiply करना है, 9 से multiply करना है, 13 से multiply करता होगे तो, 5, 6 remainder, 13, 7 जाते रस्ते ही कैन में और छे, सतान में, इतना आ गया, और इसको देखोगे तो 9 से multiply होगा, 9 5 जा, 45, 4, 9, 3, 3, 3, 4, 4, 6, 6, 7.5, पर यह 10 लिटर एड भी हुआ था, 10 लिटर एड होने से पहले कितना था, 57.5, अब दोनों का ratio निकालोगे तो, पॉइंट से 15, 15, 15 पिछा तेरे 1005 पॉइंट आ गया, और यह 5 से काट तो, 5 एका मन पांच, 5, 5, 5, 15, 15 यानि, 115 15 पॉइंट से फिर से काट दो, पां ती यह 15, 5 एकम पांच यह 5 से काट ओगे तो, पांद वूनी दस, पांती पंद्रा तो कुछ इश्यू हो गया साइद कुछ हमने मिस्टेक कर दी नहीं तो हमारा आंसर आना चीए था अगर यह साथ पिकटता है पंद्रा साथ एक सो पांच पंद्रा अठ एक सो बीस इस पांच एक और मैठर भी हो सकता था देख Terp Travis के एक और मैठर भी हो सकता 30 जार से इसे लिए करते हैं उसमें क्या है एक चीज हमें पता है कि इसकी रेशियों कितनी है 13 यहां पे भी 13 हो जाएगी 13 रेशियो 13 हो जाएगा अब हर बार क्या हो रहा है एक तो फ्रम्त से मिरे रही है क्योंकि एक हो तो तो हमने एड किया ही नहीं इसका मतलब एक ही रेशियो तो 13 ही होगी जैसे यह की रेशियो 13 होगी तो फिफ्त आंसर आजाएगा यह वाड़ा अंसर सही है ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के सामने को ट्राई करो आप भी यह बोल रहा है कि एक डीलर है एक डीलर सोल्ड गूट्स एट 16% लोस ऑन दो कोश्ट प्राइज बट ही वेट थर्टी परसेंट लेस्ट पर वह तीस परसेंट लेस्ट पे वो करता है बेचता है वाट इस पर कि तले संट का लोस भात मेफा तो सोपे उसे सोडा का लो निए टी-फॉर का उसने बेचा पर उसने तीस परसेंट व्लैस वेट यूश्क एका उसने सत्तर आई तो इतने पर फाइदा ही हो रहा है उसे तो फाइदा कितने का हो रहा है 14 का क्योंकि 70 का समान दे रहा है चुरा स्विरू पे ले रहा है तो 14 का फाइदा कितने फाइदा सत्तर पे क्योंकि दे तो सत्र काई रहा है multiply हैंडर्ड चोदा पंजे सत्र पांच से कट जाएगा पांच से यह कटेगा तो ट्वेंटी यह ट्वेंटी परसेंट का उसे क्या हो रहा है प्रोफिट हो रहा है यह वड़ा अंसर सही है ठीक है next question आप सभी के सामने यह वड़े अच्छे question है देवरी देखना आप भी ठीक है ट्रेन से लेटीड कोशन है यह चैप्टर बिल्कुल अच्छा होता है बहुत समझने की जरूरत होती है इस चैप्टर के अंदर ट्रेन ए है जिसने क्रोस किया एक मैन को दस सेकेंड के अंदर रनिंग वीद स्पीड ओफ एट मीटर पर सेकेंड आठ मीटर पर सेकेंड की स्पीड से चलते वे एक ट्रेन ने क्रोस कर दिया एक आदमी को एक मैन को दस सेकेंड के अंदर इन दे सेम डिरेक्शन आफ्टर सम टाइम ट्रेन एक क्रोस दी इंजिन ओफ ट्रेन भी लेंट दस मीटर इन फाइफ सेकेंड उसके बाद में क्या हुआ पांद सेकेंड में में सेम डिरेक्शन के हम सेम एक यह इव दोबार देखते हैं ट्रेन यह ने क्रोस किया सब से पहले एक मैन को मैन 10 सेगंड रनिंग विद स्पीड ओफ 8 किलो मेटर अब मैन की स्पीड कितनी थी 8 किलो मेटर इन दा सेम डिरेक्शन सेम डिरेक्शन का मदलब क्या है दोनों इसी तरह भाग रहे थे ट्रेन ने दस सेगंड में उसे कवर कर दिया अब आगी क्या हुआ एक क्रोस दि इंजन ओफ ट्रेन ओफ लैंथ बी ओफ ट्रेन बी एने क्रोस किया एक इंजन ट्रेन बी का जिसकी लैंथ 10 मिटर थी उसने पांच सेगंड में क्रोस कर दिया कमिंग विद इस स्पीड ओफ 12 कमिंग या नि मतलब वो इसकी डिरेक्शन में सब्सक्राइब लुए अब देख हो एक बंदा है जो आठ मीटर पर सेकंड से दोड़ रहा है उसे ट्रेन ने कवर किया दस सेकंड के अंदर ठीक है और यहां पर दूसरी जो ट्रेन इंजन है उसको कवर किया पांच सेगेंट के अंदर अब देखो यह क्या है रणिंग इन दे सेम डिरेक्शन सेम डिरेक्शन में जा रहा है तो स्पीड क्या होगी माइनस होगी इसका मतलब स्पीड हम मान लेते हैं ट्रेन की एक्स मैंस एकपार एक्स माइनस एड में कितना टाइम लगा कि टैम लेखा ड़स सेकंड कर थूद जो टासपह्म आपर किया है ट्रें खी एक्सीर अग्सी एक्सपीड है प्लस ट्रेनिंग स्पीड एक्स है प्लस ट्वेल्व और मल्टिप्लाई कितना फाइफ मल्टिप्लाई फाइफ पर यहां पर पर सिनकी तो कोई डिस्टेंस नहीं होती अब भी स्पीड इंटु टाइम हो रहा है क्या हो रहा है स्पीड इंटु टाइम पर इसकी जो 10 मीटर डिस्टेंस एक्स्ट्रा है यानि यह जो स्पीड इंटु टाइम क्या होता है डिस्टेंस तो यह जो है वो दस मीटर एक्स्ट्रा भी है तो यह एक्स्ट्रा भी लिख लिए अब टैन को अंदर मुल्टिप्लाई क 10x minus 80 is equal to 5x plus 12 plus 12 plus 10 अब देखो 10x है 5x है कितना बज़ जाएगा 5x और ये 12 और 10 22 अब 80 भी पलस का हो गया इस हैडा के 22 तो ये हो गया 102 X की वैल्यू यानी स्पीड ओफ दी ट्रेन आ गई 102 बटे 5 यानी 20 से उपर 21 से कम यानी 20 के आसपास ये ही आ जाएगी 21 के आसपास और ट्रेन की लैंट हो जाएगी 240 मेटर ये इसका ये आंसर नहीं होगा कुछ ने कुछ हमारी यहां पर कड़ बड़ होगी हम दोबार से इस कोशन को करते हैं ठीक है एक्चुली हमने क्या किया हमने कैल्कुलेशन में स्टेक कर दी इस कोशन के अंदर ये पर ये दोबार से कर लेते हैं तो देखो ये हमारे पास क्वेशन है अभी देखो इसमें बोला गया कि ट्रेन ने एक मैन को कवर किया है दस सेकेंड के अंदर formidable और वह मैन ना उसकी स्पीड थी टि मेंटर पर सेब्ट तो और फिरेक्ण डिरेक्शन तो सेम अगर सेम डिरेक्शन है तो क्या होगी और आ डिरेक्शन डिरेक्शन सेम है तोम स्पीड मैनिस हो जाएगी माल लेते हैं ट्रेंड की एक्स स्पीड है और मैंने की स्पीड है एक्स माइनस एट अब दस सेकिंड में कवर किया है तो मल्टिप्लाई बाइ टैन अब यह इसके लैंथ की बराबर आजाएगी तो लैंथ लिखने की जुरूरत नहीं है वैसे पर यह बात याद रखो अब इ वह क्या था ओपूइड डाइक्सेमें चल रहे थी ओपूजट डिर्स में चल लेंगे तो स्पीड प्लस हो जाएगी अब कितनी सेकिंड में कवर किया पाथ जैंड में तो मल्टिप्लाई वाई फाइफ अब उस ट्रेंड की जो डिस्टेंस थी ना इंजिन की जो लैंथ त 10 थी तो 10 को माइनस करते हैंगे ठीक है अब देखो यह कितना आ जाएगा मिल्टिप्लाइए होके टैन एक्स माइनस एक्टी इस इक्वल टू फाइफ एक्स प्लस सिक्स्टी प्लस सिक्स्टी और माइनस टैन यह फिफ्टी हो जाएगा अब एक इस प्लस प्लस होगा तो कितना आ जाएगा हमारे पास जाएगा अबशाप चॉल्ट यह लैंथ है हे खो अगर इस यह अगर पूरी लेंद आगी लेंद में से 10 माइनिस करने के बाद इस लेंद के एक्वल आ जाएगी कि यह इतना एक्स्टा कवर किया है हमने तो यह 50 आ गया सही है सही है यहां तक सही है अब यह 80 साइड आगे प्लस खाओ जाएगा 50 और 80 वंधर्टी अब एक्स की वैल्यू निकालोगी तो क्या जाएगी एक्स की वैल्यू पांच से एकट जाएगा कितने पकटेगा 26 पे तो एक्स की वैल्यू स्पीर हमारी 26 आगी जैसे स्पीर 26 आगे तो हमारा ओप्शन सी बिल्कूल सही हो गया आंसर आगया ठीक है बस यह बात ध्यान देने थी कौन किसके एक्वल पूट करना है वो चीज जरूरी थी अब नेक्स्ट कोश्चन आप सभ जल्दी निकालो अब देखो इसमें स्पीर का दिये रहका है स्पीर का आपकी स्पीर है UFO the largest radius is put inside holo कोन ती assert radius of base कौन to the radius of sphere इस डास क्या क्या रेशियो निकालनी है रेडियस ऑफ बेस की और रेडियस ऑफ स्फिर की ठीक है दरेटी यह अब डीट अफ दी बेस ऑफ दी कॉनिज एट एंड इस हाइट इस फिफ्टीन तो कैसे निकल लेगी देखो अब कैसमें फॉर्मॉला लग जाएगा फॉर्मॉला आंसर आएगा आपका five ratio three answer आएगा जिसे भी try करना है कर लेना next question की तरह बढ़ते हैं यह रहा next question है अब next question में देखोगे तो क्या क्या दे रखा है कि दो statement है one two respectively तो यह देखना है कि कौन सु statement प्रिसेंट है आंसर करने के लिए find the distance traveled by a man एक man की दोरा कितने distance टेवल की गई है वो निकालना है a man cover one by third of the distance एक बाइए एक बटे तीन यानि one by three distance cover किये at the rate of 20 km per hour से ठीक and the remaining distance is at 10 km per hour और बच्चीवी distance 10 km per hour से cover किये time taken by a man to complete the journey is 10 hour तो देखो अब दोनों की help से तो हम क्या कर सकते है question को निकाल सकते हैं पर एक की help से तो नहीं निकाल सकते है total journey 10 गंटों में पूरी होगी ठीक है वन थर्ड और यह आपको पता रखी है ओके तो चलो देखते हैं अब हमें पता है कि जो आपका दोनों statement का अगर use हो गए ना तो तो को शुक्त की statement one से आपका क्या पता चल रहा है स्पीड और statement two से time अब time speed पता चल गया तो distance आ जाएगा क्योंकि distance is equal to speed into time होता है तो यह वाली बात से अब दोनों statement से पता चल जाएगा तो both first and second both are important बहुत जरूरी है अब option में देख लेते हैं option next page पर देखा है इसका यह रहे इसके option और option में आपका जो fifth option उसमें देखा है डाटा इन बोथ इस्टेटमेंट वन एन टू इस नैसेस्टी तो आंसर तो यह वाला आंसर हो जाएगा ठीक है अब देखो next question आप सब किसके इन पे है इसमें क्या क्या दे रखा है गो थ्रू दी स्टेटमेंट गीवन बिलो और आंसर दी क्वेश्चन बेस्ट ओन इट स्टेटमेंट वन देखो दिर आर फोर केंडिडेट चार केंडिडेट है ए बी सीडी अपेर दिने कोलेज इलेक्शन एंडी है इव इक्वल नंबर ओट से तो चार तो बंदे हैं कौन सीडी सीट गरट से मिले है मतलब इसको लगर वोर्ट से एक्स मिला है तो इसको भी एकस मेला एंप बी ऐस दी वोट सेयर एंड ट्वेंटी तो पर संट एड उस्टू परसेंट यंजा है ट्री नाइंटी वोर्ट यह बता रहे हैं कि एंटाय स्टुडेंट इन दे कॉलेज कास्ट वोट एंड थ्री परसेंट ओफ दिक कास्ट वोट डिकलेड इन्वेलेड इन्वेलेड पोसित कर दिये तो वाट इस टोटल नुम्बर फोट कास्ट दिन अब तो आसानी हो गया अब देखो बी और सी के 13 तेरा का से यसी 13 परसेंट की वजब से तीन सो नगय वोट का डिफ्रेंस आ रहे है कितिनी वोट चाहिए तो नबह बोट आगर इसकी कि वैलू तेरा की वाइद थीन सो कंवेडतो एक की वैल जूट है तो अब देखो एक वैलिए fera Clearly कि आगो और अउड़ दिश्य फयर बह 527325 यानि 50 57 परसेंट और 57 परसेंट इन दोनों के पास आगी तो बच्ची कितनी 43 परसेंट 43 परसेंट का हाफ इसके पास में 43 परसेंट का आफ इसके पास में ठीक है 21.5 21.500 एक परसेंट की वेल्यू तो तीस है तो 100 की वेली तीन हजार अब सो परसेंट का वाली цвет कास्ट इन दे इलेक्शन तो क्या करेंगे हम 97% निकाल लेंगे इसका कि डिबल जिए डिबल जिरो गया जिरो न थरी सावन जा ट्वैंटी वन टू तो टू नाइन वन जिरो टू नाइन वन जिरो आपका आंसर आ जाएगा ठीक है अब आपको पता चल गया ए बी सी डी की वोट सेर कितनी कितनी है एक ही वैल्य आ गई अब सारी वैल्य भी आ जाएगी बी ए सब की वैल्य अब आ जाएगी ठीक है तो अब सभी कोश्चन इसी पर रिलेटिड है आपके विच इलेक्शन फ्रॉम दे नियरेस्ट लूजिंग केंडिडेट तो यह वाले स सारे कोश्चन है वह इसी पर रिलेटिड है ये वाले सारे कोश्चन अब आपके हो जाएंगे ठीक है अब तो नेक्स्ट डीय आई की तरफ चलते हैं नेक्स्ट या लास्ट डीय आई आई या आपकी उसके बाद में एक्जाम ये आपका टेस्ट ओवरो जाएगा देखो इ वह प्रेजेंट कर रही है आपको क्या पोश्ड औस अफ प्रोड EKS Iz हमें को स्पॉष्ट का बोड शों सेख लिए प्रोफिट परसेंट हमें जो प्रोडक्षिन अंध gefथ पर्छम एन्रीबोग यह वाली पुमा की यह वाली रिबोग की यह वाली कोस्ट प्रोडेक्शन यह वाली प्रॉपिट पर्सेंट 2011 और 2015 यह तो 2011 पंद्रा यह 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 तक दे रख और अब यह बत देखो इस फ्यू वैल्यू आर मिसिंग इसमें से कुछ वैल्यू मिसींग देखो यह वाली मिसिंग है यह वाली मिसिंग है यह वाली मिसिंग है तो यह वाली वैल्यू क्या है आपकी Missing The Candidate Should Calculate The Missing Values If It Is Required अगर जरूरत पड़ती है तो आपको Missing Value निकालने पड़ेंगी To Find The Answer Answer Find Out करने के लिए From The Question Given Below आपको एक बात पता होने चाहिए क्या की Profit क्या होता है Profit होता है जितने की भी Sale हुई है अगर उसमें से हम Cost of Production Cost Price हम माइनस कर दें तो हमारा वो Profit आजाएगा ठीक है अगर कोई चीज आपने बनाई आपने सो रुपे की बनाई फिर उसने उसी चीज को आपने 110 की बेच दिया तो कितने का Profit हुआ 10 रुपे का तो इन दोनों का Difference है Profit है अब Profit परसंटेज निकालने के लिए Profit Divide में Cost of Production यानि CP और Multiply में 100 होता है तो वो आपका Profit परसंटेज निकल जाता है अब यह सारी चीजे तो पता चल गई अब इस Question को देख लेते है What is the ratio of sale of Puma in 2030 2013 की बात हो रही है Sale What is the ratio of sale of Puma Puma की sale का ratio find out करना है To that revoke in 2014 2014 में revoke यानि यह वाला तो Puma की sale कितनी हुई है यह देखो Cost of Production कितनी है 420 जिसमें से 20% का Profit हुआ है यानि 420 पर 20% का Profit यानि ये value 20% का Profit यानि Profit होके 20% का Profit होके कितने की sale हुई 120 की ठीक है अब 0 से 0 290 से यह वाला 0 रही यह वाला 0 कट गया 12 से multiply करोगे तो 12 दूनी 24 22 24 24 24 25 50 504 और अब यहां पर भी ऐसा ही find out करना पड़ेगा आपको Rebook के साथ में यह रहा अब यह है 470 Multiply में 120 Divide में 100 00 से फिर से 00 Cancel 12 पर चाहरा सते 84 822 चोक 48 48 और आट यानि 54 ऑद आट यह फिर आट आट और आट आट आपको यह यहनि 56 50 16 15 grateful और यह अंधो फ़ीफोज़ चारेश्यो क्या आएगा यहां पर लिख लेते हैं 504 और 504 चार पांसो चौनश्यों अब रेश्यो देखो कि तो किस पर काटें किस पर काटें बताओ चार चार पे तो नहीं या तो हम इसे पांथ से दो से चलो चार से काट लेते हैं फॉर वन जो फूर टैन फॉल्ड हुजा एट टू फॉर शिक्स चार ट्वेंटी फूर अभी से फॉर चार से काट हो कि चार एकम चार 16,4,16,4 यानी 126,141 अब 126 और 141 को अगर काट होगे तो किस पर काटेंगा 4 से ही काट के देखोगे तो 3 से काट होगे 3 से ही काट होगे तो 3 से ही काट होगे तो 3 चोके 12,3 दूनी छे तो 42 तो तो निचे यानि 42 आएगा ना 42 आएगा तीन से काट होगे तो 3 चोके 12 यानि 3 से 21 तो ब्याड़ीश रेश्यो शेंट आशांसर हो जाएगा यह वाड़ा ठीक हैं तो अब देखो कोशन आपको समझ में आया कैसे करना है अब यह भी इसी का इसी की तरह कोशन होगा यह वाला भी और यह वाला भी ठीक है यह वाला भी यह सारे इसी की तरह कोशन थे और उसके बाद में खत्म होगा तो में चीज यह थी कि आपको यह देखना कि यह कैसे सोल करना है अगर आपको वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़े तो कोशन में थोड़े इसी डिटेल करना है ऐसी है यही तरही काम क्या है और आपको समझा किसे क्या है और चीज तो आपको पता ज visitor में तो आपको आपको पताल जाता मुक्य कि आग यह वाला है तो इससे यह फाइदा है कि आप घर पे जाके कर सकते हो ऐसे question को ठीक है तो चलो एक चीज और important बात कर लेते हैं आपसे अब आपसे important बात कर लेते हैं देखो important बात ही आपके है सबसे important बात है आप चैनल को subscribe कर लो क्योंकि subscriber हमारे बहुत कम है और आप channel की video को like किया गरो और अपने friends को share किया ठीक है सबस्क्राइब कर लो like कर दिया गरो वीडियो को और अपने friends को share किया गरो ताकि channel गरो होगा तो हम और ज्यादा वीडियो लेके आएंगे अब SSC की भी वीडियो लेके आएंगे SSC का आपका CGL का mock test वगरा लेके आएंगे तो उससे क्या होगा आपको भी बहुत ज़्यादा फायदा होगा और आप लोग अगर subscribe करोगे तो थोड़ा बहुत फायदा हमें भी होगा अब हमें भी तो थोड़ा बहुत फायदा चीए ताकि हम आपके लिए नए नए वीडियो नए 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 content और नए नए मोक टेस्ट नए नए question प्रोवाइड कर सकें तो इसलिए हमें भी आप support करो तो चलो इस वीडियो में इतना ही next वीडियो में मिलते हैं तुब तक के लिए जे हिंद जे वारत झाल झाल